घर को खूबसूरत बनवाने के लिए हम महंगे से महंगा पेंट इस्तेमाल करते हैं, अच्छा फर्नीचर करवाते हैं या फिर अच्छी टाइलें लगवाते हैं। पर इन सभी चीजों को करने के बाद एक चीज की अगर कमी रह जाती है तो वो होती है false ceiling. और अगर आपने false ceiling करवा ली तो आपके रूम का लुक बहुत ही खूबसूरत दिखाई देने लगता है, फिर चाहे वो दिन हो या फिर रात हो। और ये जो false ceiling है इनमें बहुत सारे टाइप्स की डिजाइन आती है, जिन डिजाइन का इस्तेमाल करने के बाद आप अपने रूम का लुक जो है वो एक स्टेप आगे लेके जा सकते हो। साथ में ये जो false ceiling है इनमें अलग अलग टाइप्स की लाइटिंग का आजकल इस्तेमाल किया जाता है, जो कि आपके रूम का जो लुक है उसे रात में भी एनहांस करने का काम करती है। अब ये सभी बातें ठीक है कि रूम का लुक अच्छा दिखाई देगा, पर पैसों का क्या? तो ये जो सवाल है इसी चीज के बारे में हम आज के वीडियो में देखेंगे। हम ये जानेंगे कि false ceiling करवाने के लिए आपको कितना खर्च आ सकता है। इसके लिए पहले आपको ये जानना चाहिए कि आपका जो false ceiling का खर्च है वो डिपेंड करता है कि आप कौन से टाइप की false ceiling अपने घर के अंदर करवा रहे हो। वैसे तो false ceiling के बहुत सारे टाइप्स होते हैं, जैसे कि पीओपी false ceiling, जिसे कि हम plaster of Paris false ceiling कहते हैं, वुडन या फिर प्लाईवुड की false ceiling भी करवाई जाती है, gypsum false ceiling, metal false ceiling, PVC false ceiling, fabric false ceiling, mineral fibre false ceiling और सबसे आखिर में ग्लास की भी false ceiling होती है। अब ये जो सभी false ceiling है इनमें से चार ऐसे false ceiling के कॉस्ट के बारे में हम देखेंगे जो कि सबसे कॉमनली इस्तेमाल की जाती है। और ये जो चारों टाइप की false ceiling है इनमें से सबसे आखिर यानी कि चार नंबर की जो false ceiling है उसके लिए आपको सबसे कम खर्च आएगा, यानी कि इन सभी false ceiling की तुलना में डायरेक्टली आधा। तो इसीलिए इस वीडियो को पूरा जरूर देखें, वीडियो में बताए हुए सभी false ceiling के कॉस्ट के बारे में ध्यानपूर्वक जानकारी लीजिए, जिससे कि आप अपने घर के अंदर जब false ceiling करवाओगे तो उसका खर्च निकालने में आपको बहुत ही आसानी होगी। और इस वीडियो में आपको भी एक चीज करनी है कि आपके एरिया में false ceiling के क्या रेट चल रहे हैं, इसके बारे में आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करना है। अगर आपको false ceiling का कॉस्ट निकालना है तो आपको दो चीजों के बारे में जानकारी होना जरूरी होता है। पहली चीज उस false ceiling का पर स्क्वायर फीट का रेट और दूसरी चीज आपके रूम का एरिया। इन दोनों को मल्टीप्लाई करने के बाद आपको false ceiling के लिए कितना खर्च आने वाला है यह आराम के साथ मिल जाता है। तो शुरुआत करते हैं हम पहले false ceiling के टाइप से, जो कि है पीओपी false ceiling. ये जो false ceiling है ये कॉमनली इस्तेमाल की जाती है, हालांकि इसे बनाने के लिए थोड़ा सा ज्यादा समय लगता है, पर इसमें आपको बहुत सारे टाइप की डिजाइन जो है वो अवेलेबल होती है। तो यहाँ पर जो पीओपी false ceiling का रेट चल रहा है वो सौ रुपए पर स्क्वायर फीट से लेके एक सौ बीस रुपए पर स्क्वायर फीट के रेट से चल रहा है। अब यहां पर चीजों को आसान रखने के लिए हम एक 10 बाय 10 की रूम लेंगे, जिसका हम एरिया निकालेंगे और उसे 120 के हमारे पीओपी के रेट से मल्टीप्लाई कर देंगे। अब यहां पर हमारी 10 बाय 10 की रूम है तो उसका हमें स्क्वायर फीट निकालना पड़ेगा, यानी कि 10 मल्टीप्लाई 10 इज इक्वल टू आ जाता है 100 स्क्वायर फीट। और हमने जो पीओपी false ceiling का रेट कंसिडर किया है वो किया है एक सौ बीस रुपए पर स्क्वायर फीट के हिसाब से। तो रूम का एरिया मल्टीप्लाई पीओपी का रेट यानी कि 100 मल्टीप्लाई 120 इज इक्वल टू आ जाता है बारह हजार रुपए। तो अगर आपकी 10 बाय 10 की रूम है तो आपको पीओपी false ceiling करवाने के लिए बारह हजार रुपए तक खर्च आ सकता है। अब यहाँ पर आपकी रूम 10 बाय 10 से कम या फिर ज्यादा हो सकती है, तो आपको पहले स्क्वायर फीट निकाल लेना है और उसे 120 के रेट से मल्टीप्लाई करना है। उसके बाद आपको आंसर मिल जाएगा कि आपके रूम के लिए पीओपी false ceiling करवाने के लिए कितना खर्च आ सकता है। तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट false ceiling की तरफ, जो कि है PVC false ceiling. अब ये जो PVC false ceiling है, इसका इस्तेमाल खास करके शॉप्स के लिए किया जाता है और इसे इंस्टॉल करने के लिए बहुत ही कम समय लगता है। जहां तक बात आती है इसके रेट की, तो अस्सी रुपए से लेके सौ रुपए पर स्क्वायर फीट के हिसाब से PVC false ceiling के रेट जो है वो चल रहा है। तो यहाँ पर हमारा जो रूम है दस बाय दस का, तो इसका एरिया सौ स्क्वायर फीट है। इसे हम पीवीसी के सौ रुपए पर स्क्वायर फीट के रेट से मल्टीप्लाई कर देंगे तो हमारा आंसर आ जाता है दस हजार रुपए। यानी कि अगर आप दस बाय दस के रूम में PVC false ceiling कराने के बारे में सोच रहे हैं तो आपको दस हजार रुपए तक खर्च आ सकता है। और तीसरे टाइप की जो false ceiling है, जिसका कि कॉमनली इस्तेमाल किया जाता है, जो कि है gypsum board false ceiling. अब ये जो false ceiling है, इसे इंस्टॉल करना बहुत ही आसान है, इसके लिए बहुत ही कम टाइम पीरियड भी लगता है और इसका कॉस्ट जो है वो पीओपी false ceiling से भी कम होता है। तो ये जो gypsum board false ceiling है, इसका cost ninety rupees per square feet के हिसाब से चल रहा है। और यहाँ पर हमने जो रूम अज्यूम किया है जो कि 10 बाय 10 का है, तो उसके एरिया से हम इस रेट को मल्टीप्लाई कर देंगे। यानी कि रूम का एरिया हमारा 100 स्क्वायर फीट मल्टीप्लाई नब्बे रुपए हमारे gypsum board false ceiling का रेट इज इक्वल टू आ जाता है नौ हजार रुपए। यानी कि अगर आप 10 बाय 10 के रूम को gypsum board false ceiling कराने के बारे में सोच रहे हो तो आपको नौ हजार रुपए तक खर्च आ सकता है। और इसके बाद में सबसे कम दाम वाली जो false ceiling है, जिसके बारे में मैंने आपको वीडियो की शुरुआत में कहा था, उसके बारे में हम जानकारी लेंगे, जो कि है टी ग्रिड false ceiling. अब ये जो टी ग्रिड false ceiling है, इसमें भी बहुत सारे टाइप होते हैं, पर इस वीडियो में हम बात करेंगे सीमेंटेड टाइल false ceiling के बारे में, जिसका खर्च बाकी false ceiling की तुलना में डायरेक्टली आधा होता है। पर यहाँ पर यह चीज भी समझना जरूरी है कि बाकी ceiling की तुलना में ये जो ceiling होती है ये थोड़ी सी अलग होती है। इसका इस्तेमाल कमर्शियल पर्पस के लिए ज्यादातर किया जाता है, जैसे कि अस्पताल, स्कूल बिल्डिंग या फिर कोई बड़ी शॉप हो, गोडाउन हो, ऐसी जगह पर इसका इस्तेमाल किया जाता है। हालांकि कुछ घरों में भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। तो इस false ceiling का जो कॉस्ट है वो पचास रुपए पर स्क्वायर फीट के हिसाब से है। और अगर हमें दस बाय दस के रूम में इस तरह की false ceiling करवानी है तो हमें कितना खर्च आ सकता है? तो हमारे रूम का एरिया है सौ square feet multiply false ceiling का रेट जो कि है पचास रुपए पर स्क्वायर फीट के हिसाब से, तो इन दोनों को अगर हम मल्टीप्लाई कर लेते हैं तो हमारा आंसर आ जाता है पांच हजार रुपए। तो जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हो, इस false ceiling को करवाने के लिए बहुत ही कम खर्च आता है बाकी false ceiling की तुलना में। तो जैसा कि हमने देखा है, अगर हमारी रूम दस बाय दस की है तो अगर हम पीओपी false ceiling करेंगे तो हमें बारह हजार रुपए तक खर्च आता है। PVC false ceiling के लिए हमें दस हजार रुपए तक खर्च आ सकता है। वहीं पर जिप्सम false ceiling के लिए हमें नौ हजार रुपए तक खर्च आएगा। और आखिर में जो सीमेंट टाइल false ceiling है उसके लिए हमें पांच हजार रुपए तक खर्च आ सकता है। तो दोस्तों, हमने यहाँ पर चारों ही टाइप की false ceiling के खर्च के बारे में देखा है। तो आपके लिए सबसे बेस्ट ऑप्शन कौन सा होगा? तो यहाँ पर आपके लिए सबसे बेस्ट विकल्प होगा gypsum board false ceiling, क्योंकि इसका कॉस्ट जो है वो पीओपी false ceiling हो या फिर PVC false ceiling हो उससे थोड़ा सा कम होता है और ये इजी टू इंस्टॉल होता है, यानी कि इसे लगवाने के लिए ज्यादा टाइम भी नहीं लगता है। और भले ही सीमेंट टाइल false ceiling से इसका कॉस्ट थोड़ा सा ज्यादा होता है, पर यहाँ पर आपको अच्छा लुक भी मिलता है। इस चीज को भी आपको कंसिडर करना जरूरी है।
साथ में आपको false ceiling करवाते समय इस चीज के तरफ भी ध्यान देना है कि ये तो होगा सिर्फ false ceiling का खर्च, जब आप उसमें लाइटिंग लगवाते हैं तो उसके लिए भी आपको एक्स्ट्रा खर्च करना पड़ता है। तो इन दोनों चीजों को अज्यूम करने के बाद ही आप अपने घर को false ceiling लगवाने का डिसीजन ले सकते हो। तो आप अपने घर के अंदर कौन से टाइप की false ceiling लगवाना पसंद करोगे और आपके एरिया में क्या रेट चल रहे हैं, इसके बारे में कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिए। वीडियो अच्छा लगा हो तो जरूर इसे लाइक कर दीजिए। चैनल पे अगर आप लोग नए आए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिए। और ये जो तीनों वीडियो है इनमें से कोई एक वीडियो आपके जरूर काम में आ सकता है।